सौतन। दोस्तों ये एक न्यू अपकमिंग Bhojpuri film है जिस फिल्म की कहानी कुछ हट के होने वाली है। दोस्तों आपने हिंदी में सौतन फिल्म देखा होगा, लेकिन दोस्तों ये भोजपुरी में होने वाली है और ख़ास बात ये कि इस फिल्म में मुख्य अभिनेत्री जो हैं Sanchita Banarjee होने वाली हैं, जिन्होंने भोजपुरी में कई सारे फिल्में सुपरहिट दी हैं। जी हाँ दोस्तों, ये पारिवारिक फिल्मों में अक्सर देखी जाती हैं। और एक एक और अभिनेत्री हैं जिनका नाम रितु सिंह है, विक्रांत सिंह राजपूत इस फिल्म के मुख्य अभिनेता हैं। तो ये कमाल की फिल्म होने वाली है, फैमिली ड्रामा मूवी होगा। और दोस्तों एक बात बताना चाहेंगे, अगर आप भोजपुरी की नई फिल्म देखना चाहते हैं तो ये बात भी हम बताएंगे इस वीडियो में कि आप कैसे देख सकते हैं। दरअसल आप यूट्यूब पे सर्च करते हैं लेकिन आपको यूट्यूब पे फिल्में देखने को नहीं मिलती हैं, क्योंकि दोस्तों यूट्यूब पे फिल्में रिलीज ही नहीं होती हैं। बहुत से ऐसे प्लेटफॉर्म है जहां पे फिल्में रिलीज होती हैं, जैसे दंगल प्ले ऐप पे, तो वहां पे आपको पैसे दे करके देखना पड़ेगा। जी हाँ, लेकिन मैं एक ऐसा प्लेटफॉर्म बताऊंगा, एक जगह बताऊंगा जहां से आप भोजपुरी की नई नई फिल्में देख सकते हैं। हालांकि ये सौतन जो फिल्म है ये काफ़ी पारिवारिक फिल्म है और चलिए इस फिल्म को थोड़ा नज़दीक से जानते हैं। दरअसल इस फिल्म की कहानी की शुरुआत इस फिल्म की मुख्य अभिनेत्री रितु सिंह से होती है। जी हाँ दोस्तों, रितु सिंह वो अभिनेत्री हैं जिनको आपने पहली बार देखा होगा मेहंदी लगा के रखना फिल्म में, जो कि खेसारी लाल यादव की वो फिल्म थी और उस फिल्म में काजल राघवानी की छोटी बहन बनी हुई थी रितु सिंह। उस फिल्म से इनको काफ़ी ज़्यादा पहचान मिला। दरअसल उस फिल्म को 2017 में लाया गया था और तब से लेकर अब तक रितु सिंह किसी पहचान की मोहताज नहीं हैं। तमाम फिल्में उन्होंने भोजपुरी में कर ली हैं और तमाम फिल्में उनकी आ भी रही हैं। दोस्तों रितु सिंह एक गाना में भी उनका काफ़ी पॉपुलर हुआ था, जिस गाने का नाम लगा के फेयर लवली था, जो कि मेहंदी लगा के रखना फिल्म से ही था। दोस्तों फिल्म की कहानी की शुरुआत रितु सिंह से ही होती है। दरअसल उनको प्यार हो जाता है विक्रांत सिंह राजपूत से, जो इस फिल्म के मुख्य अभिनेता हैं। उनको प्यार हो जाता है। प्यार होने के बाद ये एक दूसरे के साथ कुछ समय गुजारते हैं। फिर क्या, इनमें आपस में काफ़ी अच्छी अंडरस्टैंडिंग, बॉन्डिंग हो जाती है, जिसके बाद ये लोग निश्चय करते हैं शादी के लिए। सब कुछ सही होने के कारण इनके घर वाले मान जाते हैं और विक्रांत सिंह राजपूत की शादी जो है रितु सिंह से अच्छे ढंग से हो जाती है। रितु सिंह अपने ससुराल आ जाती हैं और देखती हैं जितना मैंने सोचा था उससे कई गुना बढ़ के हमने पाया है। ऐसा ख्याल रितु सिंह के मन दिल में आने लगता है, क्योंकि घर काफ़ी अच्छा होता है और घर में रहने वाले लोग जो हैं वो भी अच्छे होते हैं, उससे ज़्यादा अच्छे होते हैं। सभी लोगों का ख्याल वो रखती हैं और वो लोग भी रितु सिंह का अच्छे ढंग से ख्याल रखते हैं। समय बीतते जाता है, सभी लोग खुश होते हैं, सभी के अंदर खुशियाँ होती हैं और विक्रांत सिंह राजपूत जो इस फिल्म के अभिनेता हैं वो भी ज़्यादा खुश रहते हैं, क्योंकि वो समय से अपना ऑफिस जाते हैं, समय से काम करते हैं, समय से घर आते हैं, समय से सबको टाइम देते हैं, जिसके वजह से घर में खुशियाँ ही खुशियाँ होती हैं।
समय बीतते जाता है, सब लोग एक दूसरे को सपोर्ट करते हुए चलते जाते हैं। एक समय ऐसा आता है जब विक्रांत सिंह राजपूत और रितु सिंह कहीं घूमने के लिए बुलेट बाइक से जा रहे होते हैं, तो अचानक से मोड़ पे जो है वो लोग जैसे ही रोड क्रॉस करने वाले होते हैं, एक कार उनको आकर के ठोक देती है और उनकी कार एक्सीडेंट हो जाती है। वहीं पे जो है रितु सिंह बेहोश हो जाती हैं और विक्रांत सिंह राजपूत ठीक ठाक बच जाते हैं। तो रितु सिंह को वो लोग जो है हॉस्पिटल लेकर के जाते हैं। हॉस्पिटल वो जाती हैं तो वहाँ उनको पता चलता है घर वालों को कि इनकी जो है याददाश्त चली जा चुकी है और इनका बचने का कोई खास ये अब संभावना नहीं है, जिसके वजह से ये सारे लोग काफ़ी दुखी होते हैं। ख़ास तौर पे विक्रांत सिंह राजपूत जो हैं वो अपनी वाइफ से वादा किए हुए होते हैं कि तुम सिर्फ मेरी हो, तुम्हारे सिवा मैं किसी और को नहीं देख सकता। तमाम प्यार होते हैं इनके बीच, जिसके वजह से विक्रांत सिंह राजपूत अपना हाल बिगाड़ लेते हैं, एक देवदास के ज़िंदगी जीने लगते हैं। शराब पीना, ऑफिस से लेट आना, ऑफिस ना जाना, मतलब तमाम रूटीन जो है अपना ख़राब कर लेते हैं। देखते ही देखते दोस्तों विक्रांत सिंह राजपूत की हालत ऐसी हो जाती है कि घर वाले परेशान रहने लगते हैं। वो लोग सोचते हैं कि आखिर ये हालत किस तरह से बना लिया है, क्योंकि ये पहले काफ़ी खुश रहा करता था। माना कि इसकी लाइफ में जो इसकी पत्नी थी नहीं है, बट इस ये दूसरी शादी तो कर सकता है। अब घर वाले ये मन बना लेते हैं कि विक्रांत सिंह राजपूत जो हैं इनकी दूसरी शादी करा दी जाए। सभी लोग बोलने लगते हैं कि विक्रांत आप दूसरी शादी कर लीजिए, विक्रांत आप दूसरी शादी कर लीजिए। बट विक्रांत सिंह राजपूत इन सारी बातों को ध्यान नहीं देते हैं, इग्नोर करते हैं। लेकिन उनकी जो माँ होती हैं उनकी ममता छलक उठती हैं। इस हाल में अपने बेटे को देखकर वो काफ़ी रोती बिलखती भी हैं। और उनके जो बड़े भाई इस फिल्म में देव सिंह बने हैं, आप देव सिंह को जानते होंगे, जिन्होंने भोजपुरी में तमाम सुपर सुपर हिट फिल्में की हैं और एक समय पे वो सिर्फ और सिर्फ निगेटिव किरदार में नज़र आते थे, लेकिन अब पॉजिटिव किरदार निभाते हैं। तमाम फिल्में उनकी पॉजिटिव में हैं और इस फिल्म में भी वो पॉजिटिव किरदार निभा रहे हैं, एक अच्छे अभिनेता का किरदार निभा रहे हैं। तो दरअसल वो भी अपने छोटे भाई को समझाते हैं कि क्या हालत बना लिया है तुमने, शादी कर लो। हालांकि विक्रांत सिंह राजपूत उनकी बातों को भी गौर नहीं करते, लेकिन जब उनकी माँ उनको समझाती हैं, रोने रोती हैं उनके सामने, तो वो मान जाते हैं और कुछ महीने भी बीत गए हुए होते हैं। जिसके बाद विक्रांत सिंह राजपूत के जीवन में एक और स्त्री आती है जिनका नाम हमने आपको सर्वप्रथम पहले ही बता दिया है, हाँ, Sanchita Banerjee. Sanchita Banerjee को आप जानते हैं, जिन्होंने भोजपुरी में कई सुपरहिट फिल्में किए हैं, कई सुपरहिट गाने उनके वायरल हुए हैं। हालांकि वो एक सिंगर नहीं हैं, एक्टर हैं, एक्ट्रेस हैं। तो उनकी लिपसिंग वाले जो भी कई सारे वीडियोज़ हैं गानों के, सौ सौ मिलियन, डेढ़ डेढ़ सौ मिलियन व्यूज़ कलेक्ट किए हैं।
एक तो उनका फिल्म आया था सासू जी तूने कदर ना जानी, तो उस फिल्म ने समझो कि तबाही ही मचा दिया था। और उस फिल्म के आने के बाद से ही भोजपुरी में जो है एक पारिवारिक मुद्दे वाली फिल्में का चाल चलन जो है शुरू हो गया। सभी लोग उनको जानने लगे, पहचानने लगे। और हालांकि Sanchita Banarjee का आगमन भोजपुरी में उस फिल्म से ही नहीं बल्कि बहुत पहले निरहुआ हिंदुस्तानी टू फिल्म आया था, जिसमें मुख्य अभिनेता दिनेश लाल यादव निरहुआ ही थे और मुख्य अभिनेत्री Sanchita Banarjee थी। तो वो फिल्म भी काफ़ी सुपर डुपर हिट हुआ था और उस फिल्म के बाद से ही जो है दोस्तों इनकी प्रसिद्धि जो है, इनकी लोग इनको जानने लगे और एक के बाद एक ये सुपरहिट फिल्म करती गईं। इनके सुपरहिट आंकड़ों में एक और फिल्म है जिस फिल्म का नाम विवाह है। विवाह एक ऐसी फिल्म है जिसमें प्रदीप पांडे चिंटू मुख्य अभिनेता थे और मुख्य अभिनेत्री के तौर पे Sanchita Banarjee थीं और एक एक और अभिनेत्री थीं। तो Sanchita Banarjee की वो फिल्म भी एक ब्लॉकबस्टर हिट साबित हुई है और उस फिल्म के बाद से ऐसी तमाम फिल्में सुपरहिट रहीं। लेकिन सासू जी तूने कदर ना जानी ये जब फिल्म आया तो इस फिल्म को भी दर्शकों ने काफ़ी सराहा एंड उसके बाद जो है एक अलग ही भोजपुरी इंडस्ट्री में मोटिव बन गया फिल्म को बनाने को लेकर के। तो सभी लोग अब पारिवारिक फिल्में ही बना रहे हैं। तो दोस्तों हम बता रहे थे कि जैसे ये सौतन फिल्म है, तो जब विक्रांत सिंह राजपूत की शादी जो है आ, Sanchita Banarjee से फिक्स हो जाती है और फिक्स होने के बाद शादी हो भी जाती है और Sanchita Banarjee अपने ससुराल आ जाती हैं। धीरे धीरे विक्रांत सिंह राजपूत जी भी उनसे घुल मिल जाते हैं, उनको प्यार करने लगते हैं, सभी लोग खुश रहते हैं, सभी लोग एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं और Sanchita Banarjee भी काफ़ी खुश होती हैं अपने घर परिवार में। तभी जो है दोस्तों रितु सिंह आईसीयू से ठीक हो जाती हैं और उनको ऐसा एहसास होता है कि विक्रांत सिंह राजपूत किसी दूसरे के साथ अब जीवन बिता रहे हैं और उनकी याददाश्त भी वापस आ जाती है। उनकी जब याददाश्त वापस आती है तो उनको पता चलता है, डॉक्टर भी बताते हैं कि आप चार महीने की प्रेग्नेंट हैं। तो रितु सिंह अपने आप को संभालते हुए अपने ससुराल आती हैं तो देखती क्या है कि एक नई स्त्री जो है उनके घर में है। तो रितु सिंह देख करके काफ़ी दुखी होती हैं और गुस्सा भी होती हैं, लेकिन विक्रांत सिंह राजपूत इन सारी घटनाओं को संभालते हुए ये बोलते हैं कि रितु सिंह जो है उनकी दोस्त की वाइफ हैं और किसी वजह से ये इस घर रहने आई हैं। यहाँ तक तो मामला ठीक हो जाता है, वो उस घर में रहने लगती हैं रितु सिंह। लेकिन धीरे धीरे जब चीज़ें बदलते जाती हैं तो धीरे धीरे Sanchita Banarjee और रितु सिंह को आपस की बातें धीरे धीरे पता चलने लगती हैं कि ये मेरी सौतन है और यहीं से जो है फिल्म का पूरा खेला शुरू हो जाता है। जी हाँ दोस्तों, यहीं से शुरू हो जाता है और रितु सिंह काफ़ी नाराज़ होने लगती हैं और Sanchita Banarjee भी ये जान रही होती हैं। आपस में काफ़ी बकैती भी होती है, काफ़ी ये एक दूसरे को सौतन वाला जो किरदार है वो अच्छे से निभाते हैं लोग। एंड उसके बाद जब रितु सिंह माँ बनने वाली होती हैं, उनका समय आ गया हुआ होता है। तो Sanchita Banarjee अपने सस-, ससुराल को छोड़कर कहीं और चली जाती हैं, नैहर चली जाती हैं, मायके चली जाती हैं। एंड उसके बाद जो है ये एक अच्छे बच्चे को जन्म देती हैं और ये गुजर भी जाती हैं। हालांकि Sanchita Banarjee ये दोनों एक दूसरे के साथ मिलजुल मिलजुल जाते हैं लोग। दोस्तों इसी तरह की कहानी इस फिल्म की होने वाली है और उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा होगा, ये कहानी आपको अच्छी लगी होगी। अच्छा लगा है तो इस वीडियो को हम चाहेंगे कि आप एक लाइक कर दें प्यारा सा, और हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, हमसे जुड़ें और उम्मीद है ये वीडियो सच में आपको अच्छा लगा होगा। चलते हैं, जय माता दी, जय हो।